Hello and welcome to easeofdoingstudies. Hope आपकी स्टडीज़ अच्छी चल रही हो। आज का हमारा लेसन है CURRENT AFFAIRS का, जो कि फिफ्थ से लेके थर्टीन दिसंबर तक का है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का लेसन। फर्स्ट न्यूज़ है हमारी seventh world Ayurveda congress held in Kolkata. इसे ऑर्गेनाइज किया था वर्ल्ड आयुर्वेदा फाउंडेशन ने with the support of union ministry of AYUSH. से ये आयुर्वेदा कांग्रेस इसलिए ऑर्गेनाइज किया गया था कि ताकि फैसिलिटेट कर सके development and growth of AYUSH system. AYUSH में इंक्लूड होता है आयुर्वेदा, योगा, नेचुरोपैथी, यूनानी, सिद्ध और होम्योपैथी। और इस कांग्रेस का थीम था strengthening the Ayurveda ecosystem. Next news है हमारी Assam's Hailakandi becomes first district to pay cashless transactions wages. Demonetisation के बाद ये डिसीजन लिया गया कि वेजेस हम कैशलेस ट्रांजैक्शन के थ्रू पे करेंगे। तो ये वेजेस पे किए गए टी गार्डन वर्कर्स को और पेमेंट किया गया फाइव बैंकिंग करस्पॉन्डेंट्स जो असम ग्रामीण विकास बैंक के थे। तो असम का हैलाकांडी बना first district to pay cashless transaction wages. CERT-In warns micro ATMs against malware attacks. इस न्यूज़ में हमारे लिए इंपॉर्टेंट है सर्ट इन ऑर्गेनाइजेशन, जो कि एक नोडल एजेंसी है जो डील करती है साइबर सिक्योरिटी थ्रेट्स जैसे कि हैकिंग और फिशिंग से। फिशिंग बेसिकली ये होता है कि email किया जाता है रेप्यूटेबल कंपनीज के नाम से, और सर्ट इन ऑर्गेनाइजेशन आती है union ministry of electronics and information technology के अंडर में। माइक्रो एटीएम्स ये होते हैं कि जो कि वर्क करते हैं मिनिमल पावर और कनेक्ट होते हैं सेंट्रल बैंकिंग सर्वर्स एक जीपीआरएस नेटवर्क के through. Sixth heart of Asia conference held in Amritsar, Punjab, और इसका थीम था एड्रेसिंग चैलेंजेस अचीविंग प्रॉस्पेरिटी। ती, तीन बिग इश्यूज को इस कॉन्फ्रेंस में डिस्कस किया गया। फर्स्ट था countering terrorism to create stability in Afghanistan, providing Afghanistan connectivity to strengthen economic activities, the development which is essential for Afghanistan's progress. See heart of conference, heart of Asia conference एक पार्ट है इस्तांबुल प्रोसेस का, जो कि एस्टैब्लिश किया गया था 2011 में। ये एक प्लेटफॉर्म है जिस पे डिस्कस किया जाता है अफगानिस्तान को सेंटर में रखकर। इसके 14 पार्टिसिपेटिंग कंट्रीज है Russia, China, India, Pakistan, Afghanistan, Iran, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Tajikistan, Turkmenistan, Saudi Arabia, UAE, Azerbaijan और टर्की। और इस कॉन्फ्रेंस को कंक्लूड किया गया अमृतसर डिक्लेरेशन अडेप्ट अडेप्ट करके, जिसका प्राइम फोकस था टेररिज्म पर।
Amazon launches global startup program launch pad in India. ये प्रोग्राम एक्सपोजर देगा हमारे इंडियन स्टार्टअप्स को ताकि वो अपने प्रोडक्ट्स को सेल कर सके, मार्केट कर सके ओवरसीज में। ये अवेलेबल है सेवन रीजन्स में, जिसमें फीचर होते हैं 400 प्रोडक्ट्स। ये बहुत ही हेल्पफुल रहेगा इंडियन स्टार्टअप्स के लिए और इसमें 25 इंडियन स्टार्टअप्स भी इंक्लूडेड है। Joint maritime exercise Konkan 16 between India and UK begins. Konkan नाम लिया गया है वेस्टर्न कोस्टल रीजन से। ये एक्सरसाइज को स्टार्ट किया गया था 2004 में, जो कि ऑल्टरनेटली होस्ट किया जाता है बिटवीन इंडिया एंड यूके में। सो कोंकण 16 कंडक्ट किया जाएगा दो फ़ेज़ में। पहला फ़ेज़ होगा मुंबई में और सेकंड फ़ेज़ होगा गोवा में। से एक्सरसाइज एक नेवी में पॉजिटिविटी लाता है और एक ये सिंबल होता है मैरीटाइम सिक्योरिटी और इकोनॉमिक डेवलपमेंट का। नेक्स्ट हमारी न्यूज़ है doctor B R Ambedkar birth anniversary will be observed as water day. इसे ऑर्गेनाइज किया था central water commission new Delhi में। इसके पीछे आइडिया ये है कि लोगों को अवेयर किया जा सके और उन्हें बताया सक, बताया जा सके कि वाटर रिसोर्सेज कितना प्रेशियस है। और डॉक्टर अंबेडकर की बर्थ एनिवर्सरी इसलिए चुनी गई क्योंकि वो रिस्पॉन्सिबल भी थे जब ऑल इंडिया पॉलिसी बनाई गई थी वाटर रिसोर्सेज के लिए इंडिया में। नेक्स्ट न्यूज़ है हमारी वर्ल्ड पावर लैंग्वेज इंडेक्स जो कि रिलीज़ किया जाता है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा। इसमें इंग्लिश को फ़र्स्ट रैंक दिया गया है टॉप मोस्ट पावरफुल लैंग्वेजेस में और इंडियन लैंग्वेज जो हिंदी है उसे रैंक दिया गया टेंथ। हिंदी सबसे ज़्यादा लैंग्वेज बोली जाती है इंडिया में, जिसका शेयर है 41 परसेंट और ये ऑफिशियल लैंग्वेज भी है इंडियन गवर्नमेंट की। तो इस न्यूज़ में हमारे लिए इंपॉर्टेंट ये है कि वर्ल्ड पावर लैंग्वेज इंडेक्स को पब्लिश करता है world economic forum. 2016 India international science festival held in New Delhi और इसका थीम था साइंस फॉर the masses, जिसे हेल्ड किया गया था council of scientific and industrial research national physical laboratory new Delhi में। सी सी एस I R India की एक premier national research and development organisation है, जिसका मेन है मेन एम है प्रमोट करना साइंस एंड टेक्नोलॉजी को और लोगों में साइंटिफिक टेम्पर लाना।
FSSAI bans use of newspapers for packing food. See FSSAI ने बैन किया न्यूज़पेपर को रैप करने से, पैक करने से फ़ूड आइटम्स को, क्योंकि क्या होता है कि न्यूज़पेपर में जो न्यूज़पेपर इंक होता है वो कंटेमिनेट करते हैं फ़ूड को, जो कि सीरियस हेल्थ प्रॉब्लम हो सकता है उससे। एफएसएसआई एक नोडल स्टैट्यूटरी एजेंसी है जो कि रिस्पॉन्सिबल है प्रोटेक्ट करने में और प्रमोट करने में पब्लिक हेल्थ को। इसे एस्टैब्लिश्ड किया गया था food safety and standards act के अंडर में और ये ऑर्गेनाइजेशन आती है ministry of health and family welfare के अंडर में। India ranks seventh in 2016 global terrorism index. इस इंडेक्स को पब्लिश करता है Sydney based think tank Institute for Economics and Peace. Top ten में जो सिक्स एशियन कंट्रीज़ है उनमें से एक इंडिया भी है। और according to global terrorism index 2016 Iraq was the worst hit by terror, followed by Afghanistan and Nigeria and followed by Pakistan. So global terror Japan successfully launches space junk collector into orbit. और इस स्पेस जंक कलेक्टर का नाम है कोनोट्रो सिक्स, जिसे एच टी वी सिक्स भी कहा जाता है। से जब से मिशन एक्सप्लोरेशन स्पेस में शुरू हुआ है, सोवियत यूनियन ने 1957 में जो सैटेलाइट भेजी थी, तब से जितने भी मिशंस लॉन्च हुए सबके डेब्रीज और जो वेस्ट मटेरियल है वो रोटेट कर रहे हैं हाई स्पीड में स्पेस में, तो वो बहुत ही डेंजरस होता जा रहा है फ्यूचर मिशंस के लिए। तो जो डेब्रीज रिवॉल्व करते हैं स्पेस में उसे केसलर सिंड्रोम भी कहा जाता है। और जापान ने ये टेक्नोलॉजी निकाली है जिसमें मैग्नेटिक थिएटर लगा होगा जो कि कलेक्ट करेगा स्पेस जंक को। President Pranab Mukherjee launches 100 million for 100 million campaign. इस कैंपेन को ऑर्गेनाइज किया गया था कैलाश सत्यार्थी चिल्ड्रंस फाउंडेशन ने और इसका प्राइम ऑब्जेक्टिव ये है कि चाइल्ड लेबर और चाइल्ड स्लेवरी और वायलेंस अगेंस्ट चिल्ड्रन को ख़त्म किया जाए अगले पाँच सालों में। Kaladan multi modal transit transport project, ये रूट होगा कोलकाता से लेके मिजोरम वाया म्यांमार। इंडिया के पास फिलहाल एक रूट है जिसे चिकन नेक या सिलीगुड़ी कॉरिडोर भी कहा जाता है, जिससे इंडिया गुड्स शिफ्ट करती है नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स को। तो इंडिया के पास एक और ये ऑल्टरनेटिव रूट अवेलेबल हो जाएगा ताकि वो इजीली गुड्स को शिफ्ट कर सके। तो ये था हमारा आज का लेसन। होप आपको अच्छी इन्फॉर्मेशन मिली होगी। आप इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you for watching this video.